चार बड़ी खबरों के साथ पहली खबर का रुख करें, जहां सुभासपा के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर के अजीबो गरीब बयान का जिक्र है। उनका कहना है कि सरकार बनती है उनकी तो पांच साल के भीतर पांच अलग अलग जातियों के सीएम बनाएंगे, एक साल में चार डिप्टी सीएम बन जाएंगे। वहीं दूसरी बड़ी खबर, यूपी धर्मांतरण मामले में ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत केस दर्ज किया है। तीसरी बड़ी खबर, यूपी कैबिनेट की बैठक में कुल बारह प्रस्तावों पर मुहर लगी है। चौथी बड़ी खबर होगी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के कानपुर दौरे की, जहां वो अपने पैतृक गांव पुखराया जाएंगे। तो ये चार अहम खबरें न्यूज एट फोर में। lucknow में Yogi Cabinet की अहम बैठक हुई, जिसमें बारह प्रस्तावों को लेकर मंजूरी की बात सामने आई है, जिसमें आध्यात्मिक पर्यटन को लेकर एक अहम फैसला किया गया है। इसके तहत चित्रकूट धाम विकास परिषद, विंध्य धाम विकास परिषद, इन दोनों को मंजूरी मिली है। इस विकास परिषद के अध्यक्ष होंगे सीएम योगी, जबकि उपाध्यक्ष होंगे पर्यटन मंत्री नीलकंठ। इसके अलावा चिकित्सा शिक्षा विभाग से जुड़े दो अहम प्रस्ताव पास हुए हैं। एक प्रस्ताव स्वास्थ्य विभाग से जुड़ा है, लोक निर्माण विभाग से जुड़ा हुआ भी प्रस्ताव पास हुआ है। तो बारह बजे एक अहम बैठक हुई सीएम योगी की अध्यक्षता में, जहां पर बारह प्रस्ताव ऐसे हैं जिन पर मुहर लगी। सबसे अहम पर्यटन को लेकर आध्यात्मिक धाम को पर्यटन से जोड़ने की एक नई कोशिश होगी। ये दो अहम फैसले हैं। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग से भी फैसले पर मुहर लगी है, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से भी दो फैसलों पर मुहर लगी है। तो कुल बारह ऐसे प्रस्ताव हैं जिस पर मुहर लगी है कैबिनेट की इस बैठक में। तो काफी अहम ये बैठक मानी जा रही थी। बारह बजे ये मीटिंग हुई, वर्चुअली तमाम कैबिनेट मंत्री जुड़े, जहां चित्रकूट धाम विकास परिषद हो या विंध्य धाम विकास परिषद, इन दोनों को मंजूरी मिली है। अध्यक्ष के तौर पर सीएम रहेंगे, उपाध्यक्ष होंगे पर्यटन मंत्री नीलकंठ। तो आध्यात्मिक धाम को पर्यटन से जोड़कर इस प्रस्ताव को पारित किया गया है, जहां एक विकास परिषद बनाया गया है। चित्रकूट धाम हो या विंध्य धाम, इसका विकास कैसे होगा, पर्यटन से इसे कैसे जोड़ेंगे, यहाँ के लोगों को पर्यटन के लिहाज से किस तरीके से इनके जीविकोपार्जन में मदद मिलेगी, सहयोग मिलेगा, ये सारी चीजें इसके भीतर आएंगी।
प्रदेश के हित में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। उसका डिटेल अभी सरकारी प्रवक्ता के माध्यम से जारी किया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार का एक ही प्रयास है कि प्रदेश की चौबीस करोड़ जनता के जीवन में खुशहाली आए, प्रदेश का विकास हो, प्रदेश में सुशासन रहे, गुंडे, अपराधी और जो भ्रष्टाचारी उनके खिलाफ कार्रवाई हो।
इस दिशा में सरकार के माध्यम से काम किया गया है और कैबिनेट के जो प्रस्ताव हैं उसका डिटेल अभी प्रवक्ता महोदय देंगे। मुझे लग रहा है कि बारह के लगभग है।
आज भी कैबिनेट में हम लोगों ने चाहे राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल हो, चाहे पीजीआई हो, इनके इक्विपमेंट्स के उच्चीकरण के प्रस्ताव पारित किए हैं और इनको जो इक्विपमेंट्स आधुनिक व्यवस्था है, जैसे लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता था तभी हमको हैदराबाद जाना पड़ता था, अब वो हमारे lucknow में हमारे ये बड़े हॉस्पिटल्स में ये सुविधाएं उपलब्ध हो जाएं, इसकी भी हम लोग चिंता कर रहे हैं। और जल्दी ये जो उच्च स्तरीय चिकित्सीय सुविधाएं हैं वो हमारे उत्तर प्रदेश में होंगी।
तो सुना आपने दोनों डिप्टी सीएम का क्या कहना है इस मीटिंग के बाद जब वो बाहर निकले तो ये सारी जानकारी उन्होंने साझा की। साफ तौर पे कहते हैं कि स्वास्थ्य महकमे को जो हमारे अस्पताल हैं उनको जो इक्विपमेंट्स चाहिए होते हैं, उपकरण चाहिए होते हैं, वो भी हाई एंड होने चाहिए। कुछ ऐसे उपकरण हैं अगर फेफड़े संबंधी कोई बीमारी या परेशानी हो तो उसके लिए अभी मरीजों को हैदराबाद का रुख करना पड़ता है, लेकिन अगर वो उपकरण lucknow में अस्पतालों के पास हो तो लोगों को सहूलियत होगी। इस पर विचार विमर्श की बात सामने आई। इसके अलावा ये जानकारी दी गई कि बारह कुल प्रस्ताव के करीब हैं जिन पर सहमति बनी है, उनकी डिटेल्स भी साझा की जाएगी। लेकिन जो अहम बातें निकल के आई हैं वो है विंध्य धाम और चित्रकूट धाम। ये दो ऐसे धाम हैं जिसे आध्यात्मिक पर्यटन से जोड़कर देखा जा रहा है। इसके लिए आमूलचूल परिवर्तन की योजना बनाने की कोशिश है कि किस तरीके से विकास परिषद के जरिए, जिसके अध्यक्ष अगर खुद सीएम होंगे, यानी सीधा नजर रखेंगे इन दोनों धामों पर। रुक करते हैं हमारे सहयोगी अनुभव का, उनसे डिटेल लेने की कोशिश करते हैं कि बारह अहम प्रस्तावों की बात हो रही है। अनुभव, सबसे ज्यादा अहम जो देखा जा रहा है वो है विंध्य धाम, चित्रकूट धाम, और किस तरीके की जानकारी अनुभव बताइए हमें। तो ये दो अहम प्रस्ताव हैं जिस पर सीधी चर्चा की जा रही है, क्योंकि इन दोनों धामों के अध्यक्ष के तौर पर खुद सीएम रहेंगे, उपाध्यक्ष पर्यटन मंत्री रहेंगे। इससे अंदाजा आप लगा सकते हैं कि कितनी महत्वाकांक्षी ये योजना, ये विकास परिषद है। विंध्य धाम, चित्रकूट धाम, यानी इसका विकास बहुत तेजी से किया जाना है, बहुत सटीक ढंग से होना है। और हमारे सहयोगी अनुभव से हम फिर से जुड़ने की कोशिश करते हैं। अनुभव, आप तक आवाज आ रही है?
देखिए, बिल्कुल आवाज़ आ रही है। और आज जो बैठक हुई है लोक भवन में तकरीबन डेढ़ घंटे तक चली है और मुख्यमंत्री ने ये कैबिनेट बैठक बुलाई थी। कुछ मंत्री तो लोक भवन पहुंचे थे, लेकिन कुछ लोग वर्चुअली भी जुड़े थे, क्योंकि तमाम सारे मंत्री इस समय अलग अलग ज़िलों में हैं, क्योंकि कल नामांकन होना है जो जिला पंचायत अध्यक्ष पद के उम्मीदवार हैं उनका, तो उसमें लोग रहेंगे मौजूद, इसीलिए कुछ लोग वर्चुअली जुड़े थे। और जो सबसे महत्वपूर्ण प्रस्ताव पास हुआ है वो चित्रकूट धाम विकास परिषद, यानी अभी तक जिस तरीके से मथुरा विकास परिषद है उसी की तर्ज पर अब चित्रकूट धाम विकास परिषद भी होगा और जिसके अध्यक्ष खुद मुख्यमंत्री होंगे, उपाध्यक्ष जो पर्यटन मंत्री हैं वो होंगे। ये एक विधेयक है, इस विधेयक के प्रस्ताव को मंजूरी मिली है। ये पास होगा तब जब विधानसभा में पटल पर इसको रखा जाएगा, यानी अभी जो एक मानसून सेशन आएगा तब इस विधेयक को पटल पर रखा जाएगा। लेकिन इसकी क्या नियमावली होगी, क्या नियम होंगे, किस तरीके से ये विकास परिषद काम करेगा, इसका अगर हम कहें तो जो पूरा बाईलॉज है वो जो तैयार हुआ था उसे आज कैबिनेट में रखा गया था। कैबिनेट ने उस विधेयक को, उसको पूरे बाईलॉज को अप्रूव कर दिया है और अब ये विधानसभा में रखा जाएगा, वहां पास हो जाएगा। यानी जिस तरीके से मथुरा विकास परिषद है जो मथुरा के विकास के लिए, क्योंकि देखिए मथुरा का एक धार्मिक महत्व भी है और इसीलिए जब सरकार बनी थी तभी ये तय हुआ था कि मथुरा हो, फिर चित्रकूट हो, चाहे विंध्य धाम हो, इन सभी जगहों का सरकार विकास करेगी। और इसीलिए पहले मथुरा में इसको किया, वहाँ पर विकास परिषद बनाया, वहाँ जिस तरीके से काम हो रहा है अब उसी की तर्ज पर चित्रकूट धाम भी पूरा हम कहें तो एक परिषद बन जाएगा और जिसके अध्यक्ष खुद मुख्यमंत्री होंगे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अभी पूरे बाईलॉज को मंजूरी मिली है, विधानसभा का जब सत्र चलेगा तो विधेयक को सदन में पटल पर रखा जाएगा।
हम्म लेकिन चलिए अनुभव, मानसून सेशन का इंतजार करना होगा कि उस पटल पर रखने के बाद क्या प्रति किस तरीके का क्रियाएं होती हैं, एक्शन लिया जाता है।
पहले वो विधानसभा में,
लेकिन अगर मथुरा विकास परिषद की बात करें तो क्या वो मॉडल सक्सेसफुल रहा है, क्योंकि उसी तर्ज पर उसको आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। जमीनी रिपोर्ट क्या है?
हाँ बिल्कुल, देखिए मथुरा विकास परिषद बोर्ड ने बहुत सारा काम किया। मथुरा के विकास का जो हम कहें तो एक ढांचा तैयार हुआ, स्ट्रक्चर तैयार हुआ, उसमें विकास परिषद का बहुत बड़ी भूमिका है। और यहाँ तक जो पर्यटक जाते हैं वो ये कहते हैं कि पिछले दो ढाई सालों में जो मथुरा है वो काफ़ी बदला है।
जी।
पहले जो परिक्रमा मार्ग था मथुरा में, वो लोगों को खासी दिक्कतों का सामना वहाँ करना पड़ता था, लेकिन जब विकास परिषद बना और उसमें तमाम लोग जुड़े और उनको अलग अलग जिम्मेदारी दी गई तो जो परिक्रमा मार्ग है उसको काफ़ी बेहतर किया गया है।
हम्म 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 हम्म
खुद ही जो वहाँ पर लोग जाते हैं वो भी इस बात को मानते हैं कि काफ़ी विकास हुआ है और वहाँ के जो बाईलॉज हैं उसी से मिलता जुलता ये जो बाईलॉज बनाया गया खासतौर से चित्रकूट धाम का पूरा विकास करने के लिए।
जी। हम्म
अब देखिए जब एक परिषद होगा तो वो उसी के तहत काम करेगा।
बिल्कुल अनुभव, अब मथुरा का मॉडल अगर सक्सेसफुल रहा है, सफल रहा है, तो अब चित्रकूट और विंध्य धाम से जुड़े लोगों के लिए भी ये अच्छी खबर है।
अभी।
आगे बढ़े और बात करें कि सियासी गलियारे में सत्ता के लिए ऐसा ऑफर शायद ही कभी किसी ने सुना हो, लेकिन सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओ पी राजभर ने यह बेतुका ऑफर दिया है। उनका कहना है कि अगर उनके सरकार बनती है तो पांच साल में पांच अलग अलग जातियों के पांच मुख्यमंत्री बनाएंगे। यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि एक साल में एक साल में चार डिप्टी सीएम बनाएंगे, यानी पांच साल में बीस डिप्टी सीएम बन जाएंगे। ओ पी राजभर ने सबसे पहले संजय निषाद को एक साल तक सीएम बनाने का ऐलान भी किया। कहा कि भाजपा के पास वोट नहीं है। राजभर ने संजय निषाद को अपनी भागीदारी संकल्प मोर्चा में शामिल होने की अपील की है। ये बयान हरदोई में कार्यकर्ताओं की बैठक में दिया है। ABP Ganga से क्या कहा, उनका फॉर्मूला कितना कारगर साबित होगा, ये भी सुनिए आप।
जो भागीदारी संकल्प मोर्चा बनाए हैं, ये हमारे मोर्चे में शामिल हो जाए निषाद पार्टी, तो हम दावा करते हैं कि सरकार एक बार बनेगी, पाँच साल चलेगी और एक एक साल का मुख्यमंत्री बनाएंगे हर जाति को। तो पहले साल हम संजय निषाद को ही बना देंगे, वहां क्या भीख मांग रहे। दूसरे साल हम राजभर को बना देंगे, तीसरे साल पटेल को बना देंगे, चौथे मौर्य को बना देंगे। पांच साल में पांच मुख्यमंत्री और एक साल में चार डिप्टी सीएम, चार जाति को बनाएंगे। ये भागीदारी संकल्प मोर्चा की सोच है।
आगे बढ़ते हैं। यूपी धर्मांतरण मामले में अब ईडी का शिकंजा भी कस गया है। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत केस दर्ज किया है। इस मामले की जांच ईडी की एस टी एफ ब्रांच करेगी। आपको बता दें कि यूपी ए टी एस के दस्तावेजों को जांचने के बाद ईडी ने केस दर्ज किया है। दरअसल ए टी एस की ओर से भेजे गए दस्तावेजों का निरीक्षण करने के बाद ईडी ने उत्तर प्रदेश धर्म परिवर्तन रैकेट मामले में prevention of money laundering act के तहत यह मुकदमा दर्ज कर लिया है। तो अब ईडी का शिकंजा कसा जाएगा। ईडी की जो एस टी एफ ब्रांच है वो इस पूरे मामले पे जांच करेगी कि आखिरकार फंडिंग कहां से होती है। धर्म परिवर्तन वाले रैकेट के से जुड़े जो कई संस्थान का नाम सामने आ सकता है, तो उन संस्थानों को पैसे कहां से मिलते थे, इनका कनेक्शन कहां से है। अब इन सारे दस्तावेजों को ए टी एस ने जब भेजा उत्तर प्रदेश की ओर से, तब ईडी ने prevention of money laundering act के तहत ये केस दर्ज किया है। अब हर एक डिटेल खंगाली जाएगी, हर एक संस्था से जुड़े बैंक डिटेल खंगाले जाएंगे और पता लगाया जाएगा कि आखिरकार कहां कहां से तार जुड़े हैं, वित्तीय मदद कहां कहां से मिलती आई है धर्म परिवर्तन के रैकेट चलाने वाले लोगों के लिए। lucknow में एक लाख सैंतीस हजार खाली पदों पर बाईस हजार शिक्षकों की भर्ती की मांग को लेकर एस सी ई आर टी कार्यालय पर बड़ी संख्या में अभ्यर्थी धरने पर बैठे हैं। अलग अलग संगठनों के अभ्यर्थी यहां प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने योग्य अभ्यर्थियों की भर्ती की मांग की है। इस दौरान उन्होंने उनहत्तर हजार भर्ती में बाईस हजार पदों को बढ़ाने की मांग की है। कुछ अभ्यर्थी नई वैकेंसी निकालने की मांग कर रहे हैं, साथ ही दिव्यांग कोटे के आरक्षण की भी मांग कर रहे हैं और बैनर पोस्टर लेकर अभ्यर्थी एस सी ई आर टी कार्यालय में डटे हुए हैं।
तो ये तमाम अभ्यर्थी हैं जो एस सी ई आर टी कार्यालय के बाहर लगातार डटे हुए हैं, जहां उनहत्तर हजार भर्ती के लिए जैसे ही जानकारी आती है कि इसकी प्रक्रिया को हम शुरू करते हैं और जल्द ही ये भर्ती हो जाएगी, लेकिन इसके विरोध में ये तमाम अभ्यर्थी अपनी अपनी मांगों के साथ बैनर पोस्टर लेकर, और कई तरीके के स्टूडेंट हैं, कुछ इसमें ओ बी सी कोटे की मांग कर रहे हैं और कुछ दिव्यांग कोटे की मांग कर रहे हैं, कुछ बाईस हजार नई भर्तियों की भी मांग कर रहे हैं। तो कई दिन से एस सी ई आर टी दफ्तर के बाहर ये जमावड़ा है तमाम स्टूडेंट्स का, तमाम अभ्यर्थियों का, जो अपनी अपनी मांगों के साथ डटे हुए हैं, जहां उनहत्तर हजार भर्ती प्रक्रिया को बहाल करने का, सुचारू करने का जैसे ही संदेश मिलता है उसके बाद से ये तमाम अभ्यर्थी हैं जो नाराज हैं और अपना विरोध प्रदर्शन का क्रम दिखा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बस्ती की। जमीन विवाद में दो महिलाओं की मारपीट हुई। इस दौरान महिला की तीन लोगों ने जमकर पिटाई की। पीड़ित महिला की तहरीर पर पुलिस ने तीनों दबंगों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। ये तस्वीरें आई हैं बस्ती से। जमीन का विवाद बताया जा रहा है। बस्ती से ये तस्वीरें आई हैं, बताया जा रहा है दो महिलाएं आपस में लड़ रही थी, जमीनी विवाद पुराना मामला था, लेकिन कुछ लोग महिलाओं को पीटते नजर आ रहे हैं लाठी से। और उधर वाराणसी में भी जमीन को लेकर दो पक्षों में विवाद हुआ, बवाल हुआ, एक दूसरे पर जमकर लाठियां बरसाईं, दोनों पक्ष से छह लोग घायल हुए हैं। वाराणसी की तस्वीरें हैं जहां जमीनी मसला था और दो पक्ष किस तरीके से गुत्थम गुत्था होते चले गए, जरा देखिए। अगली खबर बरेली से है, जहां मास्क नहीं लगाने पर बैंक के गार्ड ने रेलवे कर्मचारी को गोली गोली मार दी और कर्मचारी गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया। साथ ही पुलिस ने आरोपी गार्ड को हिरासत में लिया है। मामला कोतवाली थाना क्षेत्र के जंक्शन रोड पर मौजूद बैंक ऑफ बड़ौदा का है।
तो ये तस्वीरें हैं जो चौंकाती हैं कि बैंक ऑफ बड़ौदा में एक कर्मचारी जाता है, गार्ड कहता है मास्क कहां है, और इस पूरे मामले पर तनातनी ऐसी बढ़ती है कि गार्ड ने उस शख्स को गोली मार दी।
गलत बात है यार, तुम इतनी वो नहीं है कि तुम गोली मार दोगे, तुम जेल जाओगे, पता है तुम्हें।
अगली खबर शाहजहांपुर से है, जहां जिला पंचायत अध्यक्ष के लिए भाजपा प्रत्याशी घोषित कर दिया गया है। भाजपा ने ममता यादव को प्रत्याशी बताया है, जिला पंचायत अध्यक्ष उम्मीदवार बताया है। भाजपा से जिला पंचायत अध्यक्ष पद की प्रत्याशी होंगी ममता यादव। तो इस वक्त की बड़ी खबर, जहां ममता यादव को प्रत्याशी के तौर पर घोषित किया जा चुका है। बलरामपुर में भाजपा की युवा सोच की प्रदेश भर में चर्चा है। आखिर क्या है ये मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
बलरामपुर में जिला पंचायत अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए भाजपा की अनूठी पहल की चर्चा पूरे प्रदेश में है। यह आरती तिवारी है, उम्र मात्र इक्कीस साल। इन दिनों आरती और भाजपा की चर्चा पूरे प्रदेश में है और इसकी वजह है बलरामपुर जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए आरती तिवारी को भाजपा की ओर से अपना उम्मीदवार बनाया जाना। आरती अभी बी ए तीसरे साल की छात्रा हैं और वो प्रदेश में जिला पंचायत सदस्य चुनाव जीतने वाली सबसे कम उम्र की प्रत्याशी है। उन्होंने वार्ड संख्या सत्रह चौधरी डी से जीत दर्ज की। वैसे आरती के बैकग्राउंड की बात करें तो आरती के चाचा भाजपा के कार्यकर्ता हैं। इस बीच पार्टी के जिला अध्यक्ष इस पर क्या कह रहे हैं, खुद उन्हीं की जुबानी सुन लीजिए।
आप लोगों ने देखा होगा कि विगत कई वर्षों में चाहे सपा का रहा हो, चाहे बसपा का रहा हो, चाहे कांग्रेस के रहे हो, जो अशिक्षित लोग थे वो जिला पंचायत अध्यक्ष पद के दावेदार रहते थे, पद पे शोभित रहते थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने एक पढ़ी लिखी युवा बहन को प्रत्याशी बनाया है।
वहीं सपा ने यहां से किरण यादव को अपना उम्मीदवार बनाया है। जबकि बात आंकड़ों की करें तो बलरामपुर में जिला पंचायत सदस्यों की संख्या चालीस है, जिसमें भाजपा के पास छह, सपा के पास तेरह, बसपा के पास दस, निर्दलियों के पास दस और कांग्रेस के पास एक सीट है। यानी किसी भी पार्टी के पास इक्कीस का जादुई आंकड़ा नहीं है। मतलब साफ है, पार्टियों को बहुमत के लिए जोड़ तोड़ से लेकर जीतोड़ मेहनत करनी ही होगी। ABP Ganga के लिए बलरामपुर से सुशील की रिपोर्ट।
पीलीभीत से खबर मिल रही है, जहां जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए प्रत्याशी घोषित किया जा चुका है। भाजपा ने दलजीत कौर को जिला पंचायत अध्यक्ष उम्मीदवार बनाया है। सपा ने स्वामी प्रवक्तानंद को प्रत्याशी बनाया है।
तो जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए प्रत्याशियों की घोषणा सपा और भाजपा ने कर दी है। अलीगढ़ की बात करते हैं, जहां अलीगढ़ में आर एल डी और सपा का संयुक्त प्रत्याशी घोषित घोषित किया गया है। नाम है अर्चना यादव, इन्हें जिला पंचायत अध्यक्ष उम्मीदवार बनाया गया है। तो यहां पर एक और नाम सामने आता है अलीगढ़ से, आर एल डी और सपा का संयुक्त प्रत्याशी होगा। अर्चना यादव का नाम सामने आया है। पंचायत अध्यक्ष के पद के लिए ये उम्मीदवार घोषित की जा चुकी हैं अलीगढ़ में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के कानपुर यात्रा की रवाना हो चुके हैं। स्पेशल ट्रेन महाराजा एक्सप्रेस टूंडला से निकल गई है। दोपहर साढ़े बारह बजे प्रेसिडेंशियल ट्रेन के जरिए महामहिम अपने पूरे परिवार के साथ कानपुर के लिए रवाना हुए हैं। इस दौरान रेल मंत्री पीयूष गोयल खुद उनको स्टेशन पर छोड़ने के लिए पहले से मौजूद थे, जिसके बाद राष्ट्रपति ट्रेन पर चढ़े। तय वक्त पर कानपुर के लिए निकल पड़ी है ट्रेन। शाम सात बज के पचपन मिनट पर पहुंचेगी। बड़ी खबर मिल रही है संभल से। सपा सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क ने लगाई वैक्सीन। पहले कोरोना वैक्सीन का शफीकुर रहमान ने विरोध किया था और अब उन्होंने वैक्सीन लगवा ली है। तो जहां वैक्सीन का बहिष्कार चल रहा था, अब वैक्सीन लगवा ली।